37 दिन इतना ही वक्त 6 है जब देश का नतीजा तै करेगा कि सत्ता के सर्वच्च सिंहासन पर कौन विराजमान होने वाला है अभी तो सिर्फ आगाज भर हुआ है दो फेज की वोटिंग भर हुई है पाथ चरण का चुनावी रणा भी बाकी है लेकिन दो फेज के चुनाओं में वोटिंग के आखड़ों ने राजनीती के दिगजों से लेकर पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स के माथे पर शिकन ला दी है पहले फेज की तरही दूसरे फेज में भी कम वोटिंग से कई पाथियों का चुनावी गुणा गड़ित गड़बर नजर आने लगा है सवाल ये है कि कम वोटिंग की वज़े क्या है कम मतदान से किसे नफा और किसे नुकसान है क्या वोटर उदासीन है या फिर चुनाव मुद्दाविहीन है हम इसकी पॉलिटिकल बहस में नहीं पढ़ेंगे लेकिन तथ्यों सुमूतों और तस्वीरों के साथ कम मतदान का संपूर्ण विशलेशन आपको जरूर देगे दो और दौर में तम मतदान तीसरे दौर के सियासी घमासान पर ये क्या है एक्स्क्रूसिफ रिपोर्ट हमने बनाईगे आप जरूर देगे कॉंग्रेस और इन्डिय अनैस ने देश विरोती और नफरत की राजली सी के दो सेल्फ गोल कर दिये के पास सबसे ज्यादा सत्ता है उस पद की गरिमा को उस पद की गंभीरता को अधार बना कर ऐसी बत्वास की बातें आपके सामय के दो ऐसे ही वार हुए, पलतवार हुए, बार बार हुए और अभी तो और होंगे चुनाव दो चरणों का हुआ है पांच चरण बाकी है लिहाजा तीसरे चरण के लिए चुनावी जंग का रण और भीशन हो चुका है दूसरे चरण का मद्दान पुरा होने के बाद बीजेपी और एंडिये दो जीरों से आगे चल रहे है कॉंग्रेस और इंडिये अलाइस ने देश विरोधी और नफ्रत की राजनीती के दो सेल्फ गोल कर लिये है और इसलिए ये पक्का हो गया है फिर एक बार फिर एक बार तीसरे दौर के लिए धुआ था प्रचार करने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी मैदान में उतर चुके हैं महराष्ट के खोलहापूर में रैली की और कॉंग्रेस को जम कर कोसा जैसे ही कॉंग्रेस पार्टी और उसके दोस्तों को ये एहसास हुआ कि वो विकास के ट्रेक रेकॉर्ड में एंडिये की बराबरी नहीं कर सकते उन्होंने अपनी रणनिटी बदल ली इसलिए इंडिया लाइस वालों ने खुलकर देश विरोधी एजंडा और तुष्टी करण के हटकंडों का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया महराष्ट के अलावा पिये मोदी में गोवा में भी डैली की अमित शाहन गुजरात में मोर्चा संभादा पबलिक को कॉंग्रेस का दोर्याद दिलाए दो दोर की वोटिंग के बाद कॉंग्रेस ने भी तीसरे दोर की फिल्लिंग सजा दी है प्रियंका गांधी ने गुजरात के वलसाड में प्रचाद किया कहानी सुना कर प्रधान मंत्री की बयान बाशी पर चुटकी लिए गर में शादी होती है तो शादी के समय आपने देखा होगा मैंने बहुत बार देखा है कि हमेशा एक अंकल जी होते हैं तो कोने में बैठ जाते हैं और अपना छोटा सा दर्बार लगाते हैं लगाते हैं कि नहीं और अंकर जी सबको अपना ज्यान देते रहते हैं अब देश की परिस्थिती ये हो गई है देश के सबसे बड़े प्रधान मंत्री जी जो सबसे बड़ा पद ले रखे हैं देश में उस पद की गरिमा को उस पद की गंभीरता को आधार बना कर ऐसी बक्वास की बाते हैं आपके सामने चुना होते यूपी के सीम योगी आदित्यना फिरोजाबात में थे कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी पर जम कर निशाना साथा बोले नया भारत केवल गाम मंदिर नहीं बनाता बलके आतंक वादियों का गाम नाम सत्य भी करता है आध पाकिस्तान या देश का दुस्मन भारत की सीमा में नहीं गुश सकता उसे मालूम है कि अगर उसने कुछ भी ऐसी जरुवत की जो भारत की संप्रबतार भारत की सुरक्सा के खिलाप होगा तो ये नया भारत है केवल राम मंदिर ही नहीं बनाता है आतंग बादियों का राम नाम सत्य है भी करना जानता है देश के एक छोर से दूसरे कोने तर दो चरण के चुनाओं के बाद दावों का दौर और तिब्र हो चुका है दो चरणों में 11 राज्यों और 3 केंदर शासित प्रदेशों की सभी सीटों पर वोटिंग फूरी हो चुकी है अब बारी है तीसरे फेश की जिसमें 12 राज्यों की 94 सीटों पर मतदान होगा 7 मई को असम की 4 सीटों, बिहार की 5, 36 घर की 7 सीटों के लिए वोट परेंगे इसके अलावा गोवा की 2, गुजरात की सभी 26 सीटों के लिए वोट डाले जाएंगे करनाटक में 14, मध्यपदेश में 7, महराश्ट्र में 11, उत्तरपदेश में 10, पश्यम बंगाल में 4, दमन और दीव में 2 और जम्मो कश्मीर की एक सीट के लिए भी 7 मई को ही मतदान है लेकिन उससे पहले, दो दोर के मतदान में कई दिगजों को टेंशन दे दी है इतना जरूर है कि दावों में बीजेपी कह रही है कि 400 पार का रूट तो क्लियर है जबके विरोधी कह रहे हैं कि दो फेज की वोटिंग ने ट्रेलर ही नहीं बलके फूरी फिल्म दिखा दी है पूरा भुरुसा है कि हमारे काम के बलपर हमारे नीती, हमारे नितुत, हमारी सोच इसके बलपर हम इस चुनाव में आए हैं और निशित तोर पर जिस तरह से मेंडिट मिला है भार में देश में कोई रोप नहीं सकता 400 पार बिल्कुल 400 पार होगा बीजेपी के लोग डिप्रेशन में है, सेकेंड फेज के बार डिप्रेशन में है वो केवल समाज में जहर बोना, यही उनका काम है अब देश की जनता पहचान चुकी है 400 का नाणा भूल ला गए मोदी जी एक बार भी अब सकेंड फेज होते होते हैं तो 400 का नाणा भूल गए हमने पहले ही बोला था 400 फिल्म का फर्स फेज में ही जो फिल्म था सूपर फ्लप हो गया राजनीती में दावे तो होते ही रहते हैं और इन दावों की वज़े भी है क्योंके दूसरे फेज में 13 राज्यों और केंडर शासित प्रतेशों की 88 सीटों पर 68.49 फिसदी ही वोटिंग हुई जबके 2019 में इन ही सीटों पर 70 पतेशत से ज्यादा मद्दान हुआ था ऐसे में सवाल ये है कि कम मद्दान से किसे नफा और किसका नुकसान है दूसरे फेज में कम वोटिंग टर्न आउट के माइने क्या है दूसरे फेज में 13 राज्यों की 88 सीटों पर मद्दान हुआ त्रपुडा में सबसे ज्यादा करीब 89.66 फिसदी वोटिंग हुई महराश्ट में 69.63 फिसदी बिहार में 57.98 पतेशर और उत्तर पतेश में सबसे काम 54.85 फिसदी मद्दान हुआ जम्मु कश्मीर में 71.63 फिसदी लोगों ने अपने मता धिकार का इस्तिमाल किया करनाटक और केरल में 67.65 फिसदी और 65.92 फिसदी वोटिंग हुई मद्द्देश में कुल 56.6 फिसदी लोगों ने मत डाला पशिम मंगाल में 71.98 फिसदी लोगों ने मत डान किया खास बात यह है कि 5 साल पहले इन ही सीटों पर बंपर वोटिंग हुई थी एस दफाद 36 घर को छोड़ दें तो देश के करीब सभी राज्यों में पिछली बार के मुकाबले कम लोग ही वोट डालने घर से लिखिए कम वोटिंग को लेकर सियासत भी टेज हो गई है दो चरणों के जो मद्दान हुए है वह सपस्ट है कि 4 जून 2024 को जनता तो अपना जो है जनादेश वो सपस्ट तोर पर सुना देगी संदेश खाली के लोग बंगाल के लोग और इस देश के नयाई प्री जनता ये पूछना चाहती है कि संदेश खाली का क्या संदेश ममता की निरममता पर क्यों चुप है राहुल स्टालिन उद्धो और अखिलेश यह सवाल इस देश की जनता का है बीजेपी के दूसरे दिकजनेताओं का दावा है कि अभी तक के मत्दान से जो रुजहान मिल रहे हैं वो बीजेपी की जीत के संकेत हैं लेकिन विरोधियों को अभी से मौका नजराने लगा है तेजस्वी यादो क्या कहते हैं सुने बीजेपी के लोग जो हैं भारी डिप्रेशन में हैं देखे अब हर कोई देश का हर एक युवा हुजूर्ण हमारे जितनी पाताएं बहने सब लोग घरजात की लोग घरवर की लोग अब यही कह रहे हैं कि भाई मोदी जी है तो बेरोजगारी खतब होना मुश्किल है मोदी जी है तो नौकरी मिलना मुश्किल है मोदी जी है तो महंगाई पे काबू करना मुश्किल है तो लोग जो है परिशान है तेजस्वी यादव ही नहीं कम वोटिंग से कॉंग्रिस की उम्मीदें भी फरवान चाहने लगी है मद्यपादेश में कमलनाथ तो अभी से जनता को शुक्रिया कहने लगे हैं एक्स पर लिखा कि जनता ने परिवर्तन के लिए मतदान किया अखिलेश यादव भी कम वोटिंग को साइकिल के लिए मुफीद मान रहे हैं देश बदलाब चाहता है भारती जनता पार्टी के लोग संविधान को बदलना चाहते है जनता इस बार भारती जनता पार्टी को बदलते कि सियासत अपनी जगे है लेकिन सवाल ये है कि कम मत्दान की वज़े क्या है पॉलिटिकल एनलिस्ट से समझे सबसे बड़ा करण जो गिनाया जा रहा है वो हीट वेब बहुत गरम था कल इसको कई माइने भी हैं अपोजिशन जैसे कह रहा है कि कम वूट का मतलब है कि बीजेपी के वूटर्स का कान्फिडेंस जादा है कि चार सो तो आई रही हमारे वूट से क्या हो जाएगा और बीजेपी के ये कहना है कि जो हमारे वूट है हमने वूट लेविल पर मनेजमेंट किया है हम एक वूट को अपना लाए है चुकि ये कांग्रेस पार्टी बीएस पी और अन इंडिया ब्लॉक के जो लोग है और दूसरे दल निर्दली वगरा इनके मत दाताओं के ये मनना तक जीत तो रहे नहीं है तो बोट दे के क्या पायदा है तो इस तरह की भी बात्चीत चल लही है लोग सभा चुनाओं में कम वोटिंग की बड़ी वज़े भीशन गर्मी और लू को भी माना जा रहा है पहले पुरुत्तर भारत और अब उत्तर भारत में लू के हालात है यूपी से लेकर विहाद तक भयंकर गर्मी पर रही है ऐसे में चुनाओं प्रचाथ पर भी असर पर रहा है सवाल ये है के बाकी बचे फेज में क्या होगा ये सवाल इसलिए क्योंके मौसम विभाग पहले ही चेतावनी दे चुका है कि इस साल अपरेल से जून तक देश के ज्यादातर हिस्सों में तापमान सामान में से ज्यादा रहने की संभावना है खासतर से देश के मध्ध और पश्चिमी इलाके में हालात भीशन गर्मी के होंगे इस बार 97 करोर से ज्यादा वोटर ही एक जून तक साथ चरण के चुनाव पूरे होंगे मतलब इस बार 46 दिन तक चुनाव होने हैं 2019 में 36 दिन तक चुनावी प्रक्रिया चली थी लेकिन गर्मी का असर भी दिखा था जिन राज्यों में हीट वेप का असर था वहां 70 फीसदी से कम वोटिंग हुई थी मसलन 2019 में बिहार में 57 पर्टिशक, उत्तर पदेश में 69 पर्टिशक, दिल्ली में 60 फीसदी, महराश्क्र में 61 फीसदी जबके राजस्थान और ज़ारखंड में 66 और 67 फीसदी लोगों ने वोट डाला था ये हाला तब थे जब पूरे देश में टर्णाउट 66 दश्मलोग 47 फीसदी रहा था लेकिन सिर्फ उन्ही इलाकों में वोटिंग कम हुई जहां भीशन गर्मी थी इसी लिए आशंका जताई जा रही है कि जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी वोटर टर्नाउट पर असर पर सकता है फास्त और से भयंकर गर्मी में बोजुर्गों, महिलाओं और डिव्यांगों को लंबे वक्त तक लाइन में लगने के दोरान दिक्कतों का सामना करना पर सकता है लेकिन गर्मी के दोरान देश में चुनाओ पहली बार नहीं हो रहे 1991 में 20 माई से 5 जून के दोरान वोटिंग हुई थी एवरेज मैक्सिमम टेंपरेचर 35 दिगरी के आसपास रहा था 55.9 फिसदी वोटिंग हुई थी 1996 में अप्रेल 27 से 7 माई तक चुनाओ हुई 57.9 फिसदी वोटिंग हुई 2019 तक अप्रेल से माई के दोरान ही वोट परते रहे हैं 2004 में 58 फिसदी 2009 में 58.2 फिसदी लेकिन 2014 में 66.4 फिसदी रिकॉर्ड वोटिंग हुई और 2019 में ये रिकॉर्ड बढ़कर 67.4 फिसदी तक पहुँच गया यानि गर्मी का वोटिंग परसेंट पर ज्यादा असर नजर नहीं आता इसे लेकर युनिवर्सिटी अफ लंदन की एक रिसर्च भी सामने आई थी रिपोर्ट में 2008 और 2017 के विधान सभा चुनाओं में वोटिंग के ट्रेंड को लेकर रिसर्च की गई है रिपोर्ट के मुताबिक चुनाओ के दोड़ां अगर गर्मी में एक दिग्री की बहुत्री होती है तो करीब 1.5 पी सरी तक मत्रान बर जाता है यानि अगर सामानने से एक डिग्री ज़्यादा तापमान हो तो डेर फिसदी ज़्यादा लोग वोट देने घर से बाहर निकलते हैं अप्रैल के महीने में गर्मी असर तो दिखा रही है लेकिन लोगतंतर के महाफर्व को लेकर लोगों का जोश भी बरकरार है लिहासा सर्फ दो फेज की वोटिंग से किसी नतीजे पर पहुँचना आसान नहीं है गर्मी बढ़ेगी, वोट बढ़ेगा, नतीजा क्या होगा, महीने भर बाद ही पता चलेगा जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर ढाई पे आए, बपीता जी का दिल सास बहु साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहु, पूरे दिन ओफिस की टेंशन हो जाए गौन, जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे